मध्य प्रदेश के सागर जिले के राहत गड़ में प्लास्टिक मुक्त भारत अभियान के तहट स्कॉलर्स गुरुप के छात्र छात्राओं ने विद्याले परिसर से रेली निकाल कर नगर के मुख्य मार्गों से होते हुए जागरुक नारो वा तथ्यों के साथ पुलिस चो प्लास्तों के द्वारा की गई जिसमें करीब 500 लोगों ने शपत ली स्कॉलर्स गुरुप के शिक्षकों द्वारा पॉलिथिन एवं प्लास्टिक का दानो रुपी पुतला बनाया गया जिसमें संदेश दिया गया कि मुझे खत्म कर दो वरना मैं तुम्हें खत्म कर दू साथ ही कपड़े की एक हजार थेली का नीशूल क वित्रन किया गया राहतगर से सल्मान कुरेशी की रिपोर्ट करेंगे सब्सक्राइब करेंगे फिरनीयक अम दूसरों को भी कि लास्टिक प्रदूशन के बारे में सिक्षित करेंगे तेहां की एक अतीथ की चीज बनकर रह जाए जिस्ते हमारी वर्तमान और आने वाली पीडियों को एक वेटर वातावरण मिल सके कि अज़ आज सभी स्कॉलर्स परिवार ने प्लास्टिक मुख राधकर को बनाने के लिए पहर चारू करी है अब सभी ने सब सारे राधकर जनों से निवेदन किया है कि प्लास्टिक को आपको अपने मात दिमाग से और अपने घर से खतम करेंगे तब भी प्लास्टिक पूरे शेर में खतम कर पाएंगे जो की बहुत ही जादा दूशित पतार्थ है हमारे परियावरण को दूशित करत ओर भी एफ्याद से से अपनुरों तरफ से हमेशा जलता रहे हैं और हर अभी बार कुछ नकुछ प्लास्टिक के वरोध कारिक्रम हम लोग करतेने मुशें ही करोगा कि जो हमारे पाएंगे जो प्यहली आती प्लास्टिक के लिए सब केमे में नावशित के जो सबस्क्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें